नमस्कार दोस्तों मैं हो रमन मेश्रा स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल परिक्षा प्लस पर बात UPSC Lower 2 के पेपर की होगी जो 28 जुलाई को संपन हो चुका आप समझ रहे होंगे कि मैं लेट हूँ लेकिन यहाँ पर मैं आपको जिन चीजों के लिए आपके सामने आया हूँ यानि हम हिंदी सेक्षन के बाग जो हिंदी आपका भाग रहा हूँ उसमें पूछे के प्रशनों का बिशलेशार करेंगे उत्तरकुंजी तो मैं आपको बताऊंगा ही बताऊंगा लेकिन साथ साथ क्या UPTSC Lower 2 के बेस पर आप Lower Exam की तैयारी कर सकते हैं जो 14 से 15 सितंबर की है मैं बात इन मुद्दों पर करूँगा प्रशन पत्र आपके बाएं पेज पर इस पर देख रहा होगा दायने तरफ सिरीज जो है आपकी एफ की है और हिंदी में पूछे कि प्रशनों को मैं सुरुवात करता हूँ और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हिंदी में जो प्रशन ये सुरुवात हुए थे इसमें बहुत ध्यान से देखेगा जिन जिन प्रशनों की मैं आपसे बात करूँगा उन प्रशनों के क्या यूपी ट्रीपल सी लोवर 14 से 15 सितंबर में पूछे जाने के चांसे जहें या नहीं आपका आज का स्लेबस क्या है मैं इन भी स अर्थ के आधार पर अगर हम देखें वैसे वाकी का जो आधार होता है आर्थ के आधार पर आपसे पूछा है रचना के आधार पर वाक्यों के तीन प्रगार है पहला वाक्या आपका आता है शाधारन वाक्य, दूसरा आपका आता है सयुक्त वाक्य और तीसरा वाक्य जो आपको मिलता है ये होता है मिस्र वाक्य, तो तीन प्रकार इससे बनते हैं रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर आपके वाक्य बनते हैं आठ प्रकार, ठीक है इच्छा वाचक, संकेत वाचक और आठमा प्रकार होता है संदेव वाचक, यह अर्थ के आधार पर है, मैंने लिखा कि इसलिए कि क्योंकि आज UPSSCE के स्लेवस में, जो आज UPSSCE आपके एक्जाम करवा रहा, 2019 में करवा रहा, उसमें अर्थ के आधार पर जो वाक्य होते हैं यह आपके स्लेवस में नहीं रहे गया है, पढ़ना किया है, रचना के आधार पर वाक्य कितने होते हैं, यह आपके स्लेवस में हैं, इसको लोड़ डाउन करें, रचना के आधार पर वाक्यों को पहचानना आपका काम है, आप इस पर थोड़ा वर्क करिए, UPSC के प्रिव आमें दिमाग लडाना है रचना के आधार पर जो साधार और सायुपत और मिश्र वाकिया हैं, इनको कैसे कैसे पहचानेंगे, क्योंकि हमारा सेलेक्षन इस टॉपिक को पढ़ने से होना है, ना की आर्थ के आधार पर, 151 का जो आंसर होगा, जो इस question में पूछा था, उसका अंसर आपका बनेगा, आठ प्रकार और आठ प्रकार आपका दिया है अंसर, जो आफ संडी है, दूसरा इसमें question देखते हैं, निमलिखित में से कौन सा वाकिया सुद्ध है, ठीक है, वाकिया सुद्धी से सम्मधित सवाल, आज भी EPSC में, वाकिया सुद्धी से सवाल बेशेशन में सुद्धी इनके आधार पर वाकियों में सुद्धी पहचाननी है, या आज EPSC इस आधार पर सवाल पूछ रहा है, तो आपको कहा से तैयार करना है कि दूसरा भी point में ने जिकर कर दिया, कि वाक्यों की आसुद्धी आपको कहा से पढ़नी है, वो आसुद् वचन में आएगा ऐसे पुरुस में होती हैं, क्रिया में आपकी आती हैं, तो उन सब से सवाल आपको तयार करना है लोवर के लिए, अगले लोवर के लिए, ठीक है, इसमें जो एक सो बावन में पूछा था, 152 नंबर क्वेस्टन में, एक सो बावन में पूछा है कि आप से ब्यक्त करेंगे, पहला वाकी बिल्कुल सुद्ध है, दूसरा कह रहा है, मुझे बड़ी भूख लगी है, भूख का कोई ऐसा पैमाना नहीं है, कि लंबाई और चोडाई में माप सको, ठीक है, इसलिए मुझे बड़ी भूख लगी है, यहीं आपका गलत है, असु आपको देखना किया जैसे इस पर जो अभी तक सवाल बूचे जा रहे है, वो पूचता है संका से, कि संका क्या होना चाहिए, निवारण होना चाहिए, संका गंबीर है, संका उत्पन हो रही है, इस टाइप से सवाल देता है, ठीक है, वहाँ पर आपको असुद्धी पहच कर देगा और आपको वस चीज पर थोड़ा ध्यान देना है अगला मैं आपसे बात करने जा रहा हूं क्वेशन नमबर 113 तो 152 का आंसर हो जाएगा बी बी में आपका बड़ी भूख नहीं बहुत भूख होना चाहिए यहीं आपकी असुद्धी है ठीक है तीसरा क्वेशन कह रहा है निमलिकित में से कौन सा सब्द पुल्लिंग है पुल्लिंग इस्टरीलिंग आज भी आपके स नकेल तीसरा कह रहा है मुंडेर और चोथा कह रहा है बटेर तो इसमें जो यह पहला दिया है नकेल नकेल सब्द आपका पुल्लिंग है यह सब्द पुल्लिंग है ठीक है 153 का आपका आंसर पहला ही बन जाएगा अंधेर बाकी इसमें जो दिया है ठीक है मुंडेर दिया ह यह सब आपके पुलिंग नहीं, इस तेरी लिंग की अंतरगत आते हैं. समास से आएगा, एक सोच उमवन में पूछा है, समासिक पदों या पुनरुति या युग सब्दों के मद्द किसका प्रियोग किया जाता है? बहुत बढ़ी हैं क्वेशन है. ठीक है? जब आप पढ़ते हैं दुंद समास, समास में पढ़ते हैं दुंद समास, दुंद समास म अब है, इक चीज आती है, कि आपस में ऐसे सब्द होते हैं, जिनके बीच में योजक चिन्ह का हम इस्तेमाल करते हैं, उनके बीच में जैसे पाप पोड़े, ठीक है, राजा, राणी, माता, पीता है, तो इनके बीच में हम डैस लगाते हैं, ठीक, तो ऐसे समाज जिनके बीच में योजक चिन्न लगा रहता है, वो क्या कहलाते हैं, दॉन्द समाज, इसमें पुछा है, सामासिक पदोग, या एक सब्दों के मदि, किस चिन्न का प्रियोग करते हैं, तो वो योजक चिन्न होता है, आपका, ये जो डैस वाला होता है, डैस अला की दूसरा भी चिन्न है, ध्यान रखियेगा, ये हलका सोज़ लगता है, इसको योजक चिन्न कहते हैं ठीक है तो 154 का option आपका आंसर सी सही है 155 नंबर लोकों की यों मुहाबरे आज भी आपके से लेखने है तैयार करना है ध्याम रखिएगा ज़रूर 155 में पूछ रहा है साउधान करने के अर्थ में मुहाबरा है तो 155 साउधान करना इसमें जो option पहला option दे रहा है आ कान खोलना का मल्लब होता है कि किसी के कान में कोई बात कर दो कि हाँ वो तुम्हारा सत्र है तुम उससे मित्रता दिखा रहे हो तो option B सही हो जाएगा 155 का option B हो जाएगा किसी को साउधान करना है तो मुहाबरे के रूप में उसको बोलेंगे कि या जो है उसके कान खोल दो उसको लेकर ठीक है इसमें ओर चबाना ओर चबाना मल्लब क्या होता है अपने अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा गुसा हूँ आग बबुले हूँ आप खून पीना परिशान करना किसी को करते हैं आप मेरा खून पी रहे हो तंग कर रहे हो अगला इसमें दिया है 156 नंबर हिर्दे पवित्र तो सबकुष ठीक के अर्थ में लोकोक्ति एक प्रशन लोकोक्तियों से एक प्रशन मौाबरे से मिल चुका है दोनों आपको तयार करना है देया है अपीटिबल एसमें आज किसले है बस लोवर के लिए जरूरी है ठीक है इसमें दिया है 156 में कि हिर्दे पवित्र तो सबकुष ठीक के अर्थ में लोकोक्ति क्या है आप्शन 4 दे रखे पहला कह रहा है मान ना मान मैं तेरा महमान ये तो जबरदस्ती अली बात हो गई इसका और इसका कोई सेंस ही नहीं मिलना देखो लोकोक्ति क्या होती लोकोक्ति वो होती है जो जन मानस में कि के भावना है मलव लोग कुछ और बोनले लगते हैं किसी को वो हमारे आम बोल्चाल की भासा में आ जाता है इसलिए उसको लोकोगती कहा जाता है इसमें बोल लाई दूसरा कह रहा है मार मार कर हकीम बनाना किसी को जबरदस्ति कोई काम कराना तो यह तो इसका रिलेशन है नह अगला बोला है पराय धन पर लचमी नारायन, दूसरों के धन पर रहत दिखाना ये भी कोई आपका इसका सेंस नहीं बनना है, अगला बोला है दी मंचंगा तो कठावती में गंगा बहुत अच्छा इसका आर्त है इसी लोकोक्तिकार्थ होता है कि हिर्दे प्रभित्र तो सबकुष ठीक कवीरदाग्स के दोहे याद करिए मंचंगा रहीमदास भाले ठीक रहीमदास जी बोला करते थे कि अगर मंचंगा है तो कठोती में ही गंगा है ये 156 का D हो गया तो आप लोग भी मंचंगा रखिए और कठोती में ही गंगा मिलनी है याईनि अगर आपका दिमाग पूर्ण रूप से सुद्ध है पढ़ाई अच्छी तरीके चल लेए तो 100% सफलता मिलनी निश्रित है आप ये भ्रम्वस ना रहें कि हाँ क्या चीजें मैं पढ़ों कैसे पढ़ों आपको पता है जी यह से हिंदी है जुट जाओ आँक बंद करके और जितना कितना जितना मैं आप से डिसकस कराओ जिन जिन पॉइंट्स को उनी को रूठा कर आप सुरू कर जाएए 50 प्रसन आएंगे 50 के आप 45 प्लस कर देंगे ठीक है इसके बाद लेक्षर हिंदी के आपके आएंगे अगला एक सो सताओन कह रहा है वाराण सी गोरकपुर आरा ठीक है किमत यह कौन सी बोली-बोली जाती है ठीक तो का हाल चालबा कैसन बा हो आप जानते हैं यह कौन सी भासा है भोजपुरी अओधी तो अपने लोगों की है कहा जातो भईया कैसन है ठीक है यह अओधी है आपकी लेकिन जो भोजपुरी है कहा हाल चालबा आप लोगों में से बहुत सारी लोग ऐसे जो भोजपुरी के फैन है ठीक है और सबसे बड़ी चीज है, जब आप आटों में बैठते हैं, तो फैन ना हो तब यह आटों वाले आपको सुना देते हैं, एक से एक भोजपुरी, जिनके आर्थ आप घर तक सूचते हैं, बहराल, तो यह भोजपुरी वाली है, ठीक है, जिस पर अभी वर्ड कप दें, वहा दो क्वश्चना आ रहे, जो 50 प्रशना आते हैं आपके, उसमें वर्टनी से दो प्रशना आ रहे हैं, इसमें चुकि प्रशनों की संख्या कम है, इसलिए वर्तनी से इसमें जो सवाल पुछा गया है, केवल एक, बहुत आसान सी वर्तनी दी, अभी आप वर्तनीयों पर कुछ और जाता है, बोलने की आधार पर उसमें ब्याकार्डिक तुर्टिया होती है, इसमें दिया आपका रिशी है, तो 158 का जो आपका आपका आप्शन पहला है, रिशी, यहीं आपका सही है, ठीक है, बहुत आसान सी वरतनी आई थी, बहुत अच्छा है, ऐसे ही आप EP SSC ने लिख रखा है, सबसे पहला पॉइंट जब आप पढ़ते हैं, तो उसमें लिख रखा होता है, कि पत्र से सम्मंदित सवाल, दूसरे पॉइंट में वो लिख रखा होता है, कि आपके जो यह है, अंसीन पैसे जानी, जिनको आपने आज तक पढ़ा नहीं है, देखा उसमें पैससे सम्मंदित सवाल पूछूँगा, इसमें सीरसक से सम्मंदित एक सवाल पूछलिया, तो सीरसक कैसे पहचानना है, यह सब बहराल मैं टॉपिक आपको और अच्छे से अपने हिंडी के लेक्चर में बताऊंगा, लेकिन इसमें 159 का जो question पूछा है, बहुत आ जो आपका इसमें एक तरीके से पैराग्राफ है और पहले वाले में ऐसा कोई आंसर नहीं मिला दूसरा वाला जब आप पढ़ते हैं तो दूसरे वाले में दिया है कि वो स्कीर्थ का एक मात्रुदार ने अपने धर्म और करतब भी के लिए उसका कस्ट सायन किसका सीता का तो 159 का आंसर एक सो उनसर का जो आंसर होगा यह सही होगा आपका आप्शन डी ठीक है अगला दिया उप्युक्त गद्यान्स का सीर्षक बताईए बहुत बढ़ियां जो प्रश्ण में आपसे बात किया था कि पैसेज में ऐसा यूपी ट्वलसी बोला है वहीं प्रश्ण आप आप सुरवास से पढ़ोगे सब कुछ सीता के करतब भी और सीता के धर्म के राम के सातथ बनबास जाना पतनी धर्म का निभाना ठीक है बहुत सारी ऐससे चीज़े हुई जब रावन बनबास ले गया तो वहाँ पर उन्होंने पतनी पर प्रश्ण में निभा सुए तमाम इंग्ल्यस में बोलता है, प्रेसिस राइटींग, संचेपर पूछा है कितने सब्दों में लिखना चाहिए, 1 by 3, बहुत आसान है, कोई भी संचेपर लिखा जाता है, जब आप लिखते है, तो एक थीहाई संचेपर लिखा जाता है, इंग्ल्यस में, ठीक है, CAPF की आप पर इच्छा देने जाओगे, उसमें पूछता है, UPSC कराती है, CAPF उसमें देने जाएंगे, तो वहाँ आपसे पूछता है संचेपड, प्रेसिस राइटिंग आती है, इंगलेस में पैराग्राफ होता है, उसको एक बटे तीन में लिखना होता है, तो संचेपड कि पढ़ लीजिएगा, लोवर के लिए important है, क्योंकि question आएंगे इसे, 100%, अगला 162 जो इपिटर लोवर आज आप से पूछ रहा है, पत्र, सबसे पहले उसने लिख रखा है, ठीक है, 112 पॉइंट उसने लिखे हैं, 13 पॉइंट, और उसमें से सबसे पहला आपका 161 नंबर आ है, कि अगर आप पत्र लिखते हैं किस प्रकार का, वयक्तिक, ठीक है, ब्यक्तिगत पत्र लिख रहे हैं, तो आपके ब्यक्तिगत पत्रों में, देखो, पत्र सास किये, आसास किये, ठीक है, आपके government होते हैं, semi-official होते हैं, इनी से हमें बात करनी होती हैं, इनी से, इसमें उनको अपना बेक्तिगत पत्र लिख रहे हैं कि हाँ घर में क्या हाल चाल है हमारे यहां बढ़ियां है तो बेक्तिक पत्र है वो किसके सगे संबंदी और मित्रों के मद्धी आप्शन भी आपका C दिये रखा है C आप्शन सही हो गया ठीक है बेवसाईयों के मद्धी बेवस अगला है 163 वैयर्णमाला इसने पहला मुझे सवाल दिया है वर्णमाला से 5 क्वेfelt वह एकदम फर्शन तैयार हो व्रणमाला से 5 क्वेस्टन पूछे में बहुत ज्यादा दस नंबर के सवाल हो गए आपके तो वर्णमाला बहुत अच्छे से पढ़ना है बैराल जितना वर्णमाला मैं आपको इसमें पढ़ा दूँगा लेक्चर जो मेरा होगा आप उतना पढ़ लो पांच कोईशन के लिए इनफ है जहां से पूछ लेगा ठीक है इसमें पूछा है कि चाचा जाजाईया का उच्छारन कहां से होता है तो तालब भी चाचा जाजाईया जीब कहां जो मौ है आपका उसके उपरी फ्लेट पर टच होती है चाचा जाजाईया ठीक है जीब वहीं टच हो रही है उपर जाकर के बोलके आप देख लीजिए, ठीक है, वर्णमाला में, तो ये तालब भी हो जाएगा, अंसर C सही हो जाएगा, 163 का अंसर सही होगा, तीसरा, C वाला, 164 स्वार संधी के कितने प्रकार संधी से सवाल पूछ लिया, ठीक है, संधी उसमें चुकि आपके वो दिया हुआ है, इस पर मेरा पूरा लेक्षर होगा, तो जो 114 नंबर प्रशन पूछा है, स्वार संधी के कितने प्रकार हैं, वैसे संधीों के बारे में आप जानते हैं, बहुत अच्छे से आप लोगों ने भी काम किया है, संधी तीन प्रकारी स्वार बेंजन और विशर्ग, स्वार होती है, तो यह आपके पांच भेद हो जाते हैं, और आप्शन सही होता है, आपका D, आगे बढ़ते हैं, प्रशन संख्या 165, 165 में देख्या रखा है, प्रशन आप से पूछ रहा है, यहां बगल में रहे होगा, तत्सम तद्भो सब्द, बहुत बढ़ियां, मलब यह ल है, उनको उठाइए तो तत्सम दो सब्द और तद्भो दो सब्द, यह दोनों दे रखे हैं, ठीक है, तत्सम और तद्भो से, यहां पर जो प्रशन दिया है, मैं उसको आपके सामने पढ़ रहा हूँ, इसमें जो प्रशन इसने तद्भो और तत्सम से दिया है, वो दिया में पूरा पढ़िये, question ध्यान से पढ़िये, हिंदी 50 question होगा, समय दीजिए, 10 मिनिट का दाइरा मत, अपनी से बनाईए, ठीक है, 165 question में तद्सम नहीं है, पक्ष, तद्सम, ठीक है, पंक होता है, अगला दिया है, वायू, तद्सम है, ठीक है, साई, ये, तीसरा जो 165 का मिल गया, मुझे C, ये साई है, साई का आर्थ होता है, ये तद्बों सब्द है, इसका तद्सम क्या होता है, इसका तद्सम होता है, स्वामी, ठीक है, स्वामी इतना दीजिए, जह में कुटम समाए, अगला है आपका, इसके बाद 166 नमबर, वैसे इसमें 165 में आपका राजा भी दिया है, ठीक है, राजा का तद्सम जहां तक आपको लिखा मिलेगा, ठीक है, राजन लिखा मिलता है, राजा का तद्सम आपको राजन लिखा मिलता है, तो ये तो question आपका क्या हो गया एक तरीके से साई दिया है, साई का स्वामी होता है और राजा दिया है, राजा का तच्सम राजन होता है मेरे हिसाब से ये गलत आपको मिल जाएगा 165 में दो option C का साई दिया है, साई आपका तद्वो सब्द है और इसका जो तत्सम होता यह स्वामी होता है तो surveillance आप कर सकते हैं और दूसरा जो D option मिल ला है D option राजा दिया है राजा का तत्सम जो होता है राजन होता है ठीक है कई राजा लिखा नहीं मिलेगा संस्कृत आप पड़ते हूंगे राजन लिखा मिलता है, निरिप लिखा मिलता है, ठीक है, तो ये क्वेशन थोड़ा सा जो है, इसमें दो दो तदभो दे दिया है, आगे बढ़ते हैं, निमलिकित में से कौन सा सब्द तदभो है, 166 नमबर फिर से वही, आप सने 166 का दे रखा, पंक उपर मैंने पक्ष के बारे में बताया कि इसको पंक कहते हैं, अक्षर दिया है, ठीक, अक्षर की परिभासा ही होती है, ना शरत इती अक्षर आहा, जब ब्याकरण पढ़ना सुरू करते हैं, तो उसमें अक्षर की संस्कित ब्याकरण में परिभासा दी गई है, ना शरत इती अक्षर आहा, जिस तो आक्षरकारी आग्यां ये तीनों के तीनों आपके क्या है? तद्सम है कि ये वल पंख दिया है ये तद्बो है तो 166 का सही हो जाएगा आपका A 166 नंबर प्रश्ण जो है इसका A सही होगा 166 का सही होगा A अगला बरते हैं 166 नंबर मृगन बहुत बड़िया सवाल समास से सवाल उठाया है मृगनेयन में समास के आए अब जल्दी में अगर है ठीक आपको लग रहा देसमेट के अंदरrif कमप्लीट कर लिए तो आप पढ़ोगे क्या मृगनेयनी जो अधारन पढ के आये है मिर्ग नैन में समास पूछा है मिर्ग नैन में समास क्या है option B करमधारे ठीक है और अगर मिर्ग नैनी दे देता यानि इसका आर्थ समझो मिर्ग नैनी का आर्थ होता है कि जो हिरन है हिरन के समान आखो वाली इस्तरी बहुबरी किसी और के बार इम बात कर दिया और आप मिर्गनयनी पढ़के गए हैं बोवरी जो है आप्षन में मिला तो आप खट से मार के बढ़ जाओगे मिर्गनयन ये आपको क्या होगा करमधारे समास अब बढ़ते हैं इसके बाद 166 के बाद 168 कहरा है कौन सा सब्द विष्णू का प्राइवाची नहीं है प्राइवाची आपको पढ़ना है आपके सलेबस में है ठीक है प्राइवाची थोड़ा सा ध्यान देना है आपके सलेबस में है विष्णू की प्राइवाची तो विष्णू का उतार भग्वान राम और विष्णू का उतार भग्वान क्रिष्ण तो क्रिष्ण को जो जो बोलते हैं, राम को जो जो बोलते हैं, दोनों विष्णू को बोलेंगे, जाहिर सी बात है इसमें दिया है केसो, कनईया को केसो भी बोलते थे चक्रपाणी बिष्णू का नाम ही है बवरी समास का उधारन भी है ठीक है हाथ में जो चक्रधारन करता है दामोदर इनी को बोलते हैं मुक्त पूरस मुक्त का मनलब क्या खाली एकदम पूरस मनलब को यह ऐसा बेक्ति मिल गया जो एकदम खाली है संसारिक जीवन जो है मुख्त पूरस से सन्यासी सादू जिसको कहते हैं ठीक है कुछ लोगों का विचार होगा लेकिन ऐसा बनना नहीं है 168 नंबर प्रस्ण बता जो है संसार में दिये बैठे हैं, ऐसा हमें मिलता है मारे धर्म ग्रन्तों में. 189 नंबर क्वेश्चन कहे रहा है, निस कलूस का बिलोम क्या है? निस कलूस, इसका बिलोम सबसे बेस्ट आप्शन सी दिया है, कलूस. ठीक है, बिलोम भी आपको पढ़ना है. युगम की बात आगए, युगम आपको बहुत पढ़ने, जहां पर एक सो पचास क्वेश्चन आएंगे, उनमें दो-दो युगम आपको उछे जाने हैं, तो उन पर ध्यान दीजिएगा. एक सो सत्तर नंबर सवाल कह रहा है, कि अभिग और अनभिग सब्दों का सही अर्थ बताइए. ठीक है, अभिग के होगा मलब होता है, जानकार, ठीक है, और अनभिग की का मलब होता है, जो कुछ न जाने है. कहते हैं, मैं इस मुद्द से अनभिग हूँ, मुझे इस बामले में कुछ नहीं पता, ठीक है, तो इसमें सी आप्शन सही है, कि जानकार और ना जानकार, एक सो इकत्तर जो आखों के सामने हो, ठीक है, आखों के सामने आपका कौन होगा, जो आखों के सामने होगा, कहते है इन प्रतिच्छ के लिए क्या प्रमार। जो आखो के सामने गटिठे थो रहा है। हिसमें आप्षन दिया है भी प्रतिच्छ। तो यह सही हो गया है 171 का आपका भी सही हो गया। अब आगे बढ़ते हैं इसके बाद कुछ प्रस्ण दिये हैं। अगला प्रशन दिया है 172, 172 कहा रहा है रचना से सवाल, ठीक है साहिती, हिंदी साहिती के इतिहास से उठाया, खासकर लेखा को और उपन्यासकार से, तो इसमें रचना से संबंदित सवाल है, निमलिखित में किसोरी लाल गोस्वामी चरित कहानी कौन सी है, ठीक है, जिसको हिंदी भासा का एक तरीके से, पहली मौलिक कहानी का दर्जा प्राप्त है, ये ध्यान रखिये गया, हिंदी भासा की पहली मौलिक कहानी कौन सी है, इंदु मती, रचनाकार, किसोरी लाल गोस्वामी, अगला इसके बाद सवाल निमलिखित में से कौन सा सब्द देशस सब्द और आगत सब्द, ठीक है, ये आपको पांच प्रकार पढ़ने हैं, और उनी में से इसमें जैसे कमर दिया है, कमर जो आपका सब्द है, ये फारसी भासा का सब्द है, अगला दिया है कमरा, कमरा सब्द पुर्तगाली है, उसके बाद दिया है कमेटी, कमेटी officer, pig, train यह सब क्या है, अंग्रेजी सब्द है, चोथा दिया है कान अपना देशजवाला, ठीक है क्योंकि कान तदभव हो है कान का तदसम होता है कान उसके बाद 173 के बाद देखें 174 नंबर कौन सा सब्द पुलिंग है, तो पुलिंग में आप देखें इसमें मंत्रणा कहते हैं, कौन सी मंत्रणा चल लएए आप लोगों की, तो पुलिंग हुआ नहीं, इस तरी लिंग हो गया फिर सभा, कैसी सभा बैठी है, ठीक है गाओं के जो आप से बड़े बुजूर्गर वो यहीं पूछेंगे, चार लोग अगर गटे है कौन सी सभा लगाए बैठे हो अगला है मंदली, मंदली भी इस तरी लिंग में आएगा नियाए, हमको नियाए मिलना चाहिए उसको नियाए मिलना चाहिए इसका इस्तेमाल हम किस तरीके से करते हैं लिंक से तो 174 का DC ही हो गया लाश्ट आप्शन है पत्र से बहुत बढ़ी हां पूछ लिया जो टॉपिक में कह रहा था पत्र से फिर से एक सवाल इसने पूछा है निमलिखत पत्रों में अभिनिवेदन अभिनिवेदन सब्द इस्तेमाल किया है अभिनिवेदन का आर्थ होता है कि जब आप किसी को पत्र लिखते है तो लाश्ट में सबसे ज़्यादा आप उसके लिए कुछ आग्या सुचक सब्दों का इस्तेमाल करते हैं ठीक है? जैसे आपका आग्या कारी 6 आपका सुभेच्छू आपका जो है सुभचिंतक इसमें आप्षन जो रखा है 175 में पहला आप्षन आपका आपका बहुत कम इस्तेमाल होता है आप कुछ ना कुछ लिखे हुआ आपका अपना ठीक है? ऐसा भी प्रियोग होता है कि आपका ये सिधा लिख देते हैं आपका जो है रमन मिस्रा इसमें भावदिये लिखा है सुभेच्छू भी लिखा है सुभचिंतक भी लिखा है लेकिन मेरे हिसाब से इसमें इस्तेमाल तो आपके लगभख सही होते है लेकिन जैसे सुभेच्छू है तो आपका सुभेच्यों इस्तेमाल होता है, सिर्फ सुभेच्यों नहीं, सुभजिन तक है, आपका सुभचिन तक होगा, ठीक है, आपका अपना इस्तेमाल होगा, सबसे बेस्ट जो इसका आपसन सही हो रहा है, वो भी सही होगा, भाउदिये, भाउदिये के बाद आपको आ इतने प्रशनाने आये इसमें, लोवर के लिए क्या पढ़ना है, मैंने पूरी चीजें इसमें आपके विशलेशन कर दिया है, आगे मैं कोई टॉपिक लेकर आऊंगा, इन ही से सम्बंदित कि क्या कैसे पढ़ें, लोवर एक्जाम के लिए, चैनल पर बने रहें, लेक्षर म ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट में पार्टिसिपेट करिए, सुबह और साम में टेस्टरी जो उस पर चलती है, ठीक है, यूटूब जरूर सस्क्राइब करें चैनल हमारा और दोस्तों को जरूर सेयर करें, धन्यवाद